नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी मित्रों का अपने यूटूब चैनल और पीसी मेकर पर दोस्तों आज का जो हमारा चेप्टर है चेप्टर नमबर ग्यारा समय एवं चाल टाइम एवं एवं इस्पीड तो दोस्तों आज जो चेप्टर है ग्यारा से लेके दोस्तों जो आगे चेप्टर रहेंगे दो चार वो रहेंगे दोस्तों फिजिक से रिलेटेंड ठीक दोस्तों तो फिजिक से रिलेटेंड और जो पिछे वाले जो चेप्टर हमने किये हैं वो हैं बायलोजी और केमिस्टरी से रिलेट ठीक दोस्तों तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना चेफ्टर देखो इसके दिल मिंदू है वह देख लेते हैं जो फ़स्त टोपिक है वो रहेगा समय की अवधारना सरलोलक सरलोलक एवं उसका आवर्थकाल समय का मात्रक्षाल की अवधारना दूरी एवं समय का graph तो दोस्तो इस्टार्ट करते हैं अपना वीडियो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे request है यदि आप हमारे चैनल पर फर्स टाइम विजिट करने थो चैनल को सब्सक्राइब अवस्य करें साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें तो दोस्तो देखो जो समय और टाइम है वो क्या होता है समय टाइम और चाल ठीक है तर चलता ही रहता है यह हमारे लिए समय का ग्यान अत्यंत आवच्छा करें यदि आपके पास गड़ी नहीं है तो आप यह कैसे निश्चित करेंगे कि अब क्या अब क्या समय हो गया है क्या कभी आपको यह जानने की उत्सुकता हुई है कि हमारे बुजूर के किस प्रकार केवल चाया देखकर दिन के समय का अनुमान भी लगा लेते थे हमारे राज़त्थान की राज़ानी जैपूर के जंतर मंतर में इस्थित वरहत समराट यंतर एक एसी दूब गड़ी है जिसमें जिससे दो सेकिंड तक के अलब समय को सुद्धा से मापा जा सकता है दोस्तों किस की साथा से इंपोर्टेंट है दोस्तों ठीक है जिके जिके लाक्यूसन है ठीक है आपकी जनरल नोलेज के लिए कि जो राज़त्थान की राज़ानी ठीक है तो यह क्या है एक एसी दूब गड़ी है क्या है एसी दूब गड़ी है जिसमें दो सेकिंड तक के अलब समय को सुद्धा से मापा जा सकता है इसे सन 1735 इसमें जैपूर के महराजा स्वाई जैसिंग दोवारा बनाया गया था प्राचिन काल में भी इसी प्रकार से रेत गड़ी और जल गड़ी का उप्रियोग समय मापन के लिए किया जाता था तो दोस्तो जो प्राचिन समय में प्राचिन काल में जो रेत गड़ी होती है रेत गड़ी का होती है यह देखो यह रही रेत गड़ी ठीक है तो रेत गड़ी के अनुसार इसको टाइम के जो सम समय को हो दार आ यह देखो यह डायग्राम देल खा रिखा है यह है जंत्र मंतर ठीक है यह कंगे ज्यु पूर में है कि छॉछत दोस्तों कभी जैपूर जाने का हो मन तो जरूर यह जंत्र मंतर है जरूर देख के आना अब देखो समय की अवदारणा हमारे पुरुवजनों देखा की प्रकरती में कई एसी आवर्ती गटनाई होती है जो निश्चित अंतरालों में दोहराई जाती है तथा जिनसे हमें समय तथा समय अंतरालों का आभास होता है जैसे सोर दिन अब देखो सोर दिन क्या होता है सोर दिन सुरिय परती दिन प्रते काल में उदाय होता है एक सुरिय से अगले सुरियो दिन के बीच के समय को सोर दिन कहा जाता है यानि कितना टाइम हो गए इसमें 24 गंटे के टाइम हो गए दोस्तो जैसे सुरियो दिन होता है पांच बज़े तो पांच बजे से लेके जो दूसरा सुरीयोदय होगा वही पांच बजे तो कितने गंटे हो गए? 24 गंटे तो इसे बोला जाता है सोर दिन फिर आता है चंदरमास आप देखो चंदरमास क्या होता है? एक अमावशा से अगली अमावशा के बीच की अवदी को चंदरमास कहा जाता है ठीक है यानि कितना हो गया? 30 दिन ठीक है अमावशा से लेके अमावशा कितने आती है? 30 दिन बाद में आती है ठीक है? एक मैने बाद में आती है और हर 30 दिन के बाद में क्या थी है पूरनी माती है तो इस अवदी को कहते हैं चंद्र मास फिर आता है वर्स फिर है वर्स देखो क्या होता है वर्स जितने समय में पर्थवी सूरिय की एक परिक्रमा पूरी करती है उस अवदी को एक वर्स के समय के लिए नियत किया गया है ठ इतने समय में पर्थवी सूरिय की एक परिक्रमा पूरी करती है ठीक है जो पूरी पर्थवी है वो सूरिय के चार और चकर लगाती रहती है ठीक है दोस्तो तो उसको एक जो एक चकर लगाने में कितना समय लगता दोस्तो एक वर्स लगता है ठीक है तो एक वर्स में जितना सम मैं मान लिया जाए तथा इसे 24 ब्राबर गंटों में विवाजित कर लिया जाए तब एक दिन ब्राबर कितना जाएगा 24 गंटे कि देखो एक माध्य सोर दिन ठीक है तो सोर दिन कितना होता है दोस्तों सोर दिन ठीक है जैसे सोर दिन मैंने बताया कितने गंटे का 24 गंटे का ठीक है तो 24 गंटे और इसे 24 से भाग दे दिया जाए ठीक है यानि ब्राबर गंटों में विवाजित कर दिया जाए तो कितना होगा दोस्तों जैसे 24 गंटे और इसको 24 से भाग दे दे तो कितना जाएगा एक कित 26 गंटंटिो में कितने हम गई एक दिन जाया गई-इसी परकार एक Ah- п Traker 616 सेजल नहीं एक ब्राइद में मिनट में जाने कि लिए एक दिन कि सब्सक्राइब autistice के नहीं जाये मैं जाये एक दिन में कितने हो जायए इंगी 6400 सेकंड हो जाएगी कितने दिन में एक दिन में यानि एक दिन में कितने होते हैं 24 गंटे ठीक है किस तरह से निकालेंगे ये देखो एक गंटे के एक गंटे के इस निकालते हैं पहले तो 60 मिंट का निकालेंगे फिर 60 मिंट में कितने सेकंड होती हैं कितने होती हैं 6 20 से आजएगा एक टी देखो ।ो फिर आता है आप ग्याथ की जिए लेक फिर से लेक्त वर्स्मेंक घंटे और कितने that वृतज मे किल वति हैं यह आप आसानी से पता लगा शकते हैं ठीक है दोस्तो देखो आप जान गए होंगे कि हम एक दिन या एक माह है या एक वर्ष के काल अंतराल को केसे मापते हैं हमारे पुरुवजों ने समय को मापने के लिए आवर्त गती को आधार बनाया था समय मापने की सबसे समाने युक्ती क्या है गड़ी है क्या है गड़ी? गड़ियों की कारी वीदी काफी जटिल होती है पर अरतु सभी गड़िया आोर्त गति के आधार पर ही कारी कारी करती है आवर्त गति का एक चिर परीचित उधारण क्या है? सरल लोलक थेक दोस्तों आप देखो यहाँ से जो क्यूसन है वो इम्पORT गती का ठीक है जो गती होती है गती कितने परकार की होती है ये भी आपने पढ़ाओगा पहले देखो सरल लोलक और उसका आवर्थकाल जो सरल लोलक क्या होता है और उसका आवर्थकाल क्या होता है ये हम पढ़ेंगे देखो दातु के एक छोटे गोले अथ्वा पत्थर के टुकडे को किसी दरड इस्टेंड से दागे द्वारा लटका कर दोलन करवाते हैं इसे सरल लोलक कहते हैं दातु का गोला सरल लोलक का गोलक कहलाता है ठीक दोस्तो जो पूरी जो condition होती है ठीक है दातू के एक चोटे से गोले कोई ऄठीक और फठरे की बात है, किसी दरडivan ये fifteenमा लिया इससे लटकाकर हम दोलन किलाते हैं इसे बोलते हैं गोलक फिर देखो ये देखो ये दरसा रखा है इस तरह से देखो ये जो डाइगराम है ये डाइगराम किसका है ये उदारन है सरल लोलक का ठीक है ये पूरी जो व्यवस्था है पूरी जो ये जो डाइगराम है ये है सरल लोलक आप देखो दोस्तों उसको प देखो यहाप रहलेता हूं मैं 11.3 में लोलक विराम अवस्ता में दर्षाया गया है इसे लोलक की अपनी माद्य इस्थती पर होना कहा जाता है ठीक है दोस्तो कुनसी? कंडिशन ए ए देखो ए वाली कंडिशन यह रही इसमें क्या है? इसमें है जो लोलक है वो विराम अवस्था में है ठीक है यह अवस्था कराती है इसकी माद देश्थिती आपर बीच में होता तब जब लोलक के गोले को धीरे से एक और ले जाकर छोड़ते हैं तो यह है इधर उधर गती करना आरंब कर देता है इस परकार की गती को दोलन गती कहते हैं ठीक है अब देखो यह जो गोलक है इसको पकड़ कर हम इस साड़ में ले जाते हैं ठीक है इस साड़ में ले जाते हैं यहां ले गए फिर इसको यहां से छोड़ते हैं तो फिर पहले यहां पर आएगा फिर यहां पर आएगा फिर यह पर ये क्या करता रहता है दोलन करता रहता है तो इस परकार की गति क्या कहलाती है दोलन गति है चितर 11.3 बी में दिखाए अनुसार जब गोलक अपनी माद्दे इस्थती O से प्रारम करके A तक फिर A से B तक एवं B से वापस O पर आता है तो यह कहा जाता है कि जो लोलक है लो तो important बात है देखो दोस्तों इसको समझने का प्रियास करते हैं देखो ये है देखो चित्रे में दिखाए अनुसार जब गोलक अपनी माद्दे इस्थती O से प्रारम होता है पहले तो यहापर होता है O पर मीडियम मिडिस्थती पर माद्दे बज्था में फिर आरम करके फिर A तक फिर जाता है ये A तक ले आते हैं इसको ठीक है A तक ले आने के बाद में फिर ये A से जाएगा फिर B पर फिर B से वापिस कहा पर आएगा ये फिर वापिस O पर आएगा वापिस उसी इस्थती पर आ जाता है तो ये कहलाता है एक दोलन क्या कहलाता है एक दोलन उम्मि ठीक है यहां से स्टार्ट होगा समय ठीक है तो यहां पर आ गया पहले यहां पर आ गया बिंदू यह पर फिर यहां पर यहां पर बिंदू भी है फिर यहां पर बिंदू भी है फिर यहां पर आएगा तो यानि यहां से स्टार्ट हुआ तो पहले तो यह समय ठीक है एक तो य यह समय जुड़ गया एक एक यह समय जुड़ गया ठीक है यहां से लेकि आतक का और एक समय वापिस आएगा तो यह समय जुड़ गया तो यह कहलाता है एक दोलन फिर देखो दोस्तों इसी प्रकार जब इसका गोलक एक चरम इस्थती ए से दूसरी चरम इस्थती बी पर तथ इसे लोलक का एक दोलन पूरा कहती है ठीक दोस्तो इसे प्रकार से जब क्या है कि चरम इस्थिती A से दूसरी चरम इस्थिती B पर तथा B से वापस A पर आएगा तब इसे लोलक का एक दोलन पूरा करना कहती है ठीक दोस्तो आप देखो दोस्तो जो एक्जाम में क्यूसन है वो आपसे किस परकार पुछा जा सकता है ठीक है ऐसे बोलेगा ये एक सरल लोलक है ये उसके माद्दे इस्थिति ओ है ये इसके माद्दे इस्थिति ए है ये इसके माद्दे इस्थिति बीप है तो अब पुछेगा कि यदि उसने A से दोलन करना स्टार्ट किया है तो उसका एक दोलन कहां किस बिंदू पर पूरा होगा ठीक दोस्तों तो किस बिंदू पर पूरा होगा जहां से वह स्टार्ट हुआ है उसी बिंदू पर वो पूरा होगा यानि A से जाएगा O उपर यानि B पर चला जाएगा फिर वापिस B से O उपर आएगा मादी स्तिति में आएगा फिर वापिस A पर आएगा तो ये कहलाता है एक दोलन यदि वह आपर है ठीक है यानि O से उसकी दोलन गती स्टार्ट हुई है तो उसका जो एक दोलन है वो कौन से बिंदू पर कहलाएगा बी पजाएगा फिर बी से वापिस ओपर आएगा फिर ओपर उसे वापिस ओपर आएगा फिर ए से वापिस ओपर आएगा तो वापिस ओपर आएगा जिस बिंदू से इस्टार्ट हुआ है उसे बिंदू पर वापिस आएगा तो वह समय कहलाएगा एक दोलन उम्मिद करता हूँ दोस्तो आप मेरी बात को अच्छे से समझ गई होंगे फिर देखो दोस्तो आवर्त काल क्या होता है देखो सरल लोलक एक दोलन पूरा करने में जितना समय लगाता है उसे सरल लोलक का आवर्त काल कहते हैं ठीक दोस्तो जैसे जो सरल लोलक है यह यहां से बिंदू इमाद इस्तिती है तो इसे इसकी जो एक दोलन है तो एक दोलन पूरा करने में जितना समय लगेगा है यानि इस बिंदू से इस मिंदू पर आएगा, यानि A पर आएगा, फिर वापिस B पर, फिर B से वापिस इसे पर आएगा, ठीक है, तो वापिस, यानि कि ये समय काउंट हो गया, फिर A से B तक पूरा समय काउंट हो गया, फिर B से यहां पर मिंदू O पर, तो ये समय काउंट हो गया, तो ये जो प आवर्तकाल ग्याद करना दोस्तो चेपटर ठोड़ा बड़ा है तो इसको हम दो पार्टों में डिवाइड करेंगे आज इसका हम पार्ट नमर 5 पढ़ेंगे फिर इसका जो छेंज भाग बचेगा वो हम पढ़ेंगे पार्ट नमर सेकिंड में देखो इसकी गतिवी दी नमर फैस्ट अब वो देख लेते हैं आवरत काल गयात करना वो किस परकार से गयात करते हैं लग बग एक मिटर से अधिक लंबा दागा अथवा डोरी लेकर चित्र 11.3 में दरसाई अनुसार इस्टेंड या कील पर लटका कर एक सरलोलक इस परकार बनाईए कि इसके लंबाई एक मिटर यानि सो सेंटिमिटर हो यदि पास में कोई पंखा चल रहा है तो उसे बंद कीजिए गोलक सोरी लोलक के गोलक को अपनी माद्य इस्थती पर विराम में आने दीजिए फिर गोलक के नीचे फरस पर दोस्तो इसको समझने का प्रियास करना साथ साथ में ठीक है यह थोरी है जो अपना माइंड है माइंड के अंदर जो इसका डाइगराम है वो अपने साथ साथ में अपने आवर्तकाल मापने के लिए एक विराम गड़ी की आवसकता होगी यदि विराम गड़ी उपलब नहीं है तो मेज गड़ी अथ्वा कलाई गड़ी का उपयोग भी किया जा सकता है लोलक को गती में लाने के लिए गोलक को पकड़िए और इसे मद्दे में से एक और ले जाईए यह सुनिस्चित कीजिए कि जब आप गोलक को विष्थापित कर रहे हो तो इसकी डोरी तनी हुई हो अब गोलक को विश्थापित इस्थती से मुक्त कीजिए जया रखिए गोलक को छोड़ते समय इसे धक्का नहीं लगना चाहिए जिस समय गोलक अपनी माद्दे इस्थती पर है तब गड़ी का समय नोट कीजिए माद्दे इस्थिती की बजाए आप उस इस्थिती में भी समय नोट करना प्रारंब कर सकते हैं जब गोलक अपनी एक चरम इस्थिती पर होता है फिर लोलक दोरा बीस दोलन पूरा करने में लगे समय का मापन कीजिए सारणी 11.1 में अपने प्रेक्शन लिखिए इसमें दिया गया प्रेक्शन केवल एक नमूना है आपके प्रेक्शन इससे भिन भी हो सकते है इस क्रिया खलाब को 3-4 बर दोराईए उसारणी में लिखिए बीस दोलनों को पूरा होने में लगे समय को बीक जो बीस से भाग देकर एक दोलन में लगा समय अर्थात लोलक का आवर्थकाल ग्याद कीजिए ठीक है दोस्तों अब देखो जो आवर्थकाल वो केसे निकालते हैं इसका फूर्मूला बनेगा यहां से देखो जो डोरी के लंबाई है वो कितनी है 100 सेंटिमेटर की ठीक है यहां पर करम संख्या है यह सीरे लंबर दोलनों की संख्या है बीस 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 ठीक है अब जो प्रेक्षन है वो अलग लग लेंगे हम देखो आवर्त काल निकाने का फोर्मूला होता है समय बटे दोलनों की संख्या ठीक है टी अपोन एन टी आपर क्या है समय ठीक है दोलन में लगा समय यानि 40 सेकेंड तो 40 लिख दिया उपर ठीक है देखो प्रत्थम प्रेक्षन के लिए नीचे क्या आएगा नीचे आएगा में लाइन यानि दोलनों की संख्या तो समय कितना 40 सेकेंड में भाप्ते दोस्तों अगर या पर 40 मिन रता तो इसको पहले सेकेंड में चेंज करना पड़ता है ठीक है यानि यहां पर दे देता कि वले एक मिनिट बढ़ता एक pension के दो यहां पर नीचे दोलना कि इस तो बीस का भाग देंगी तो चाड़ेस बटेश कितना आगया दो सेकंड तो यह आगया उसका आवरतकाल ठीक है फिर यहां पर मालों साथ माल लिया साथ सेकंड तो साथ बटेश रखेंगे इतना जाएगा तीन सेकंड इस तरह से आप जो अलग अलग के आवरतकाल को प्रभावित नहीं करता है ठीक दोस्तो फिर आता है अपना टोपिक है समय का मात्रक ठीक दोस्तो तो दोस्तो इसके आगये का जो चेप्टर है वो हम पढ़ेंगे इसके पार्ट नमबर सेकंड में तो दोस्तो उमिद करता हूँ आपको जितना मैंने समझान बिल्कुल इजी है ठीक है इसके जो भी टोपिक है बिल्कुल इजी है क्योंकि जो फिजिक्स है या सिक्यूसन बनते हैं और वेरी जो इजी बनते हैं तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए जै हि जै भारत